आपने पांच लोगों को मंत्री क्यों बनाया जो 10-10 करोड़ 10-10 करोड़ रुपए अमित शाह से लेके आए? तो ये स्टेट तो उस टाइम में लेते तो ज्यादा बढ़िया था ना। अब, अब ये नए नियम अब क्यों लग रहे हैं? जब हमारे साथी मंत्री बन रहे थे तब तो ये नियम नहीं थे। अब मुख्यमंत्री जब कि, किस तरीके से बोल रहे हैं 80% विधायक यदि Sachin Pilot जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दावा छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। नहीं निकम्मा नकारा गद्दार ये सब बोलते रहते हैं वो, लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि Sachin Pilot साहब ये राजस्थान की सेहत के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता। तीन विधायक तो आज भी उनके साथ वहां के वहीं गए हैं, इनके, इनके 102 वालों में से एक मैं खड़ा को कि उनमें से आपने पांच लोगों को मंत्री क्यों बनाया जो दस-दस करोड़ दस-दस करोड़ रुपए अमित शाह से लेके आए, उनमें से पांच लोगों को तो आपने मंत्री बना दिया। और ये स्टेट तो उस टाइम में लेते तो ज्यादा बढ़िया था ना। अब, अब ये नए नियम अब क्यों लग रहे हैं? हमारे साथियों को जब, जब हमारे साथी मंत्री बन रहे थे तब तो ये नियम नहीं थे। अब मुख्यमंत्री जब कि, किस तरीके से बोल रहे हैं, मैं बताना चाह रहा हूं आपको, 80% विधायक यदि Sachin Pilot जी के साथ नहीं होंगे तो हम सचिन जी पायलट अपना दावा छोड़ देंगे मुख्यमंत्री के लिए। वो कह रहे CM नहीं बन सकते, दस मंत्री, द-, दस विधायक उनके साथ नहीं है। यदि 80% विधायक Sachin Pilot साहब के साथ नहीं हो तो मैं बताना चाह रहा हूं हम हमारा दावा छोड़ देंगे। तो ये फिर आप वन टू वन कराने में क्यों घबरा रहे हो? सीएलजी की मीटिंग कराओ, वन टू वन कराओ, क्यों, क्यों बैठे हो? कराना चाहिए इसके लिए तो। देखिए, मैं तो इसके लिए यही जानकारी चाहता हूं कि ये जो आलाकमान ने नोटिस दिए थे उन्हें तो नोटिस पर कार्रवाई हुई, और राजस्थान में जिस तरह की सिस्टम चल रहा है, ये आज दिवंगत आत्मा भंवरलाल जी जो आज उनके वहां सरदार शहर में चुनाव भी हो रहे हैं, गजेंद्र सिंह जी शक्तावत आज उनकी धर्मपत्नी विधायक है, कैसा लग रहा है उनको? उनके बारे में ऐसी बातें कर रहे हैं, पता नहीं निकम्मा नकारा गद्दार ये सब बोलते रहते हैं वो।
CM ने ऐसा बयान दिया हो क्या?
लेकिन मैं ये बताना चाह रहा हूँ कि Sachin Pilot साहब ये राजस्थान की सेहत के लिए उनसे बढ़िया नेता दूसरा नहीं हो सकता। और वो कह रहे हैं उनके साथ एमएलए नहीं, चार्टर प्लेन में आज ही चार एमएलए उनके साथ ही गए कल ही। 102 विधायक जो ये बता रहे हैं उनमें से तीन विधायक तो आज भी उनके साथ वहां के वहीं गए हैं, इनके, इनके 102 वालों में से एक मैं खड़ा। और काउंटिंग क्यों नहीं करवा लेते? 80% एमएलए Sachin Pilot साहब के साथ नहीं हो तो हम दावेदारी छोड़ देंगे। ऐसे तो ये इनके वो पैसे लेने वाले जो जिनका नाम निकाल, कोई बगावत नहीं है। सारा ये आलकमान की अवहेलना एक भी आदमी नहीं कर सकता और कांग्रेस हाईकमान के आशीर्वाद से सारे एमएलए हैं, उनके आशीर्वाद से सारे मंत्री और मुख्यमंत्री हैं। अपने दम पर गांव के सरपंच नहीं बन सकते, नगर पालिका में और निगम के अंदर पार्षद नहीं बन सकते अपने दम पर। सब कुछ कांग्रेस हाईकमान का आशीर्वाद है, उसकी वजह से बैठे हैं।
दावा तो ये है कि।